मित्रों, जिसने गीता को नहीं जाना उसका जीवन व्यर्थ है, किंतु आज के व्यस्त जीवन में हमारे पास गीता अध्ययन का समय ही कहाँ है। आपकी इस समस्या के समाधान के लिए इस चैनल पर प्रतिदिन प्रातः छः बजे क्रमानुसार गीता के एक श्लोक पर वीडियो लाया जाता है। केवल पाँच से दस मिनट के हमारे वीडियो को प्रतिदिन देखकर आप संपूर्ण गीता का अध्ययन पूरा कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और घंटी के आइकन को दबा दीजिए। हर सुबह छः बजे वीडियो आपके लिए उपलब्ध होगा। कीजिए अपने दिन की शुरुआत भगवद् गीता के श्लोक के साथ। जो श्लोक आपके पीछे छूट गए हैं उनके लिए प्लेलिस्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में उपलब्ध है, वहां जाकर आप पिछले वीडियो देख सकते हैं। चलिए आज के वीडियो को आरंभ करते हैं। कार्पण्य दोष उपहत स्वभाव पृच्छामि त्वां धर्म सम्मूढ़ चेताः यच्छ्रेय स्यान्निश्चितं ब्रूहि तन्मे शिष्यं ते अहं शाधि मा त्वां प्रपन्नम। नमस्कार मित्रों मित्रों ये जो श्लोक है भगवद् गीता के दूसरे अध्याय का सातवां श्लोक है, जिसे हम आज अच्छे से समझेंगे। तो आइए सबसे पहले इसके अर्थ को समझते हैं। तो जो श्लोक है वो कहता है कार्पण्य दोष अर्थात दुर्बलता के भाव के दोष, उपहत स्वभाव अर्थात से ग्रसित स्वभाव से, पृच्छामि त्वाम अर्थात पूछता हूँ तुमसे, धर्म सम्मूढ़ चेता अर्थात धर्म के बारे में स्तब्ध चेतना से, यच्छ्रेय स्यान निश्चितम अर्थात यहाँ श्रेष्ठ क्या है निश्चित करने को, ब्रूहि तन्मे मुझे बोले आप, शिष्यस्ते अहम अर्थात आपका शिष्य हूँ मैं, शादी मा त्वाम प्रपन्नम अर्थात आपके निर्देशों के लिए समर्पित हूँ। तो यहाँ पर अर्जुन जो है वो श्री कृष्ण से कह रहे हैं कि दुर्बलता के भाव के दोष से ग्रस्त होकर मैं आपसे एक प्रश्न पूछना, आपसे यहाँ प्रश्न करने वाला हूँ धर्म के बारे में। आप मेरी सहायता करें ये निश्चित करने में कि क्या ठीक है, तो आप मुझे बताएं उस बारे में। आपका मैं शिष्य हूँ और आपके निर्देशों की ओर समर्पित हूँ। तो अर्जुन यहाँ पर अब श्री कृष्ण से आग्रह कर रहे हैं कि वो उनको अच्छे से निर्देश दें ताकि उनका जो मन है वो पुनः बल बलशाली हो सके। तो यहाँ पर बहुत लोग यही सोचेंगे कि अरे देखिए अर्जुन जो है वो कितने भाग्यशाली हैं कि वो श्री कृष्ण के सामने खड़े होकर उनसे प्रश्न कर रहे हैं। तो यदि आप इस प्रकार से सोचते हैं तो आप थोड़े से भ्रमित हैं, आप अभी भी सनातन संस्कृति को ठीक से समझते नहीं हैं और ऐसा सोचते हैं कि ईश्वर जो है वो हमसे भिन्न है। वास्तव में ऐसा नहीं है। सनातन संस्कृति में सदा यही माना गया है कि हमारे भीतर दिव्यता है और हम उस दिव्यता के पास पहुंच सकते हैं यदि हम तप करते हैं और एक अनुशासित जीवन जीते हैं। तो यहाँ पर वास्तव में जो महाभारत में या गीता में जो दिखाया गया है वो एक रूपक है।
आप ये देखिए कि इसको आप अच्छे से समझ सकते हैं यदि आप जो कर्ण और अर्जुन के बीच में युद्ध होता है उसे समझ सकें। तो जब कर्ण और अर्जुन के बीच में युद्ध होता है तो कर्ण के जो सारथी होते हैं वो होते हैं शल्य महाराज, और अर्जुन के सारथी तो हम जानते ही हैं कि श्री कृष्ण हैं। यदि आपने महाभारत को पढ़ा है तो आप जानते हैं कि शल्य महाराज जो हैं वो वास्तव में मामा हैं पांडवों के, और वो पांडवों की ओर से युद्ध लड़ना चाहते थे, किंतु उनको एक छल द्वारा दुर्योधन जो है वो कौरव सेना में सम्मिलित कर लेते हैं और इसलिए उन्हें फिर कौरव सेना की ओर से युद्ध करना पड़ता है। तो जब वो ऐसा कर रहे होते हैं तब पांडव जो होते हैं और श्री कृष्ण जो होते हैं वो उनको कहते हैं कि आप कर्ण के सारथी बनकर उनको भ्रमित कीजिएगा। और जब युद्ध होता है तो शल्य जो होते हैं वो कर्ण को भ्रमित करते हैं, और युद्ध में आप जानते ही हैं कि कर्ण का जो रथ होता है वो वास्तव में फंस जाता है और तभी जो है अर्जुन उनको हरा पाते हैं। तो यहाँ से हम ये देख सकते हैं कि आपको अपना सारथी अच्छे से चुनना चाहिए, किंतु रूपक जो यहाँ पे है वो यही है कि हम इस जीवन में जो जी रहे हैं तो ये हमारा जीवन वास्तव में एक यात्रा है, और उस यात्रा को दिशा देने वाला जो होता है वो वास्तव में हमारा सारथी ही होता है। तो ये जो रथ हो गया ये वास्तव में हमारे जीवन की जो यात्रा है उसमें चलने वाला एक रूपक हो गया, और उसको दिशा देने वाला जो है वो हमारा सारथी हो गया। यदि आप ईश्वर को अपना सारथी चुनते हैं तो आपका जीवन जो होगा वो अच्छे से चलेगा। यदि आप किसी और को सारथी चुनते हैं तो वो आपको भ्रमित कर देगा। यही रूपक है जो कि यहाँ पे आपको बताया जा रहा है। तो ये जो सारथी है वो वास्तव में जो हमारे भीतर की दिव्यता है वही है, और हमारे भीतर की दिव्यता को हम यदि अपने जीवन में एक निर्देशक के रूप से मान लें तो फिर हमारा जीवन जो होगा वो अच्छे से चलेगा। तो इस दिव्यता तक पहुंचना ही हमारे जीवन का लक्ष्य होना चाहिए, और इस दिव्यता तक हम पहुंच सकते हैं यदि हम अपने ग्रंथों को गहराई से पढ़ें और उनकी शिक्षाओं पर ध्यान लगाकर ही अपना जीवन व्यतीत करें। तो यही बात है जो कि यहाँ पे हमें दिखाई जा रही है। और जो लोग ये सोचते हैं कि अर्जुन भले ही भाग्यशाली थे कि वो श्री कृष्ण से सीधे सीधे प्रश्न पूछ सके, तो उनको ये समझना चाहिए कि उनके भीतर भी दिव्यता है, और यदि वो ध्यान लगाएंगे, वो ग्रंथों को पढ़ेंगे और ग्रंथों की जो शिक्षाएं हैं उन पर ध्यान लगाकर ईश्वर से प्रश्न करेंगे तो उनको भी श्री कृष्ण इसी रूप से निर्देश देंगे। तो ये बात है जो कि आपको समझनी चाहिए। आशा करता हूँ कि इस श्लोक को मैंने आपको अच्छे से समझा दिया होगा। चलिए इसी के साथ इस वीडियो को मैं यहीं पर समाप्त करता हूँ। नमस्ते। वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको अपने प्रियजनों के साथ में साझा करें और इस ज्ञान को और फैलाएं। यदि आपके पास कोई भी प्रश्न है तो मुझसे Instagram पर जुड़िए। वहाँ पर मैं हर शनिवार रात को एक लाइव Q&A session रखता हूँ और आप मुझसे वहाँ पर अपने प्रश्न पूछ सकते हैं। जय श्री कृष्ण।